गुट मार्णिंग बच्चों, मैं संजीत पुना स्वागत करता हूँ अपने योट्यूब चैनल संजीत डवलो डवलो टीशी पे बच्चों, आज के क्लास में हम लोग नेपोलियन बोनापाट के बारे में पढ़ने चारे हैं जो कि फ्रांस का एक बहुती वीर, योद्धा और कुसल प्रशासत रहे हैं आप उनकी वीरता का आकलन, उनके द्वारा कहे गए कुछ वाक्यों से कर सकते हैं नेपोलियन बोनापाट का मानना था कि असंभव सब्द सिर्फ कायरों के सब्द कोस में ही होते हैं यानि कि जो वीर होते हैं उनके लिए impossible जो होता है वो कुछ भी नहीं है, impossible कुछ भी नहीं, nothing is impossible उनका मानना था कि अंजानी राहों पर वीर ही आगे बढ़ा करते हैं, कायर तो परिचित राहों पर ही तलवार चमकाते हैं आप उनके वीरता का आंकलन उनके द्वारा कहे गए, कुछ अन्य वाक्यों से भी लगा सकते हैं, कि वो किस प्रकार के एक वीर सैनिक और कुसल सेना पती थी उनका मानना था कि यदि आप सौ सेरों की एक सेना बनाते हैं, जिसका सेना पती एक कुत्ता है, तो युद में सारे सेर जो हैं, वो कुत्ते की मौत मारे जाएंगे लेकिन यदि आप सौ कुत्तों की एक सेना बनाते हैं, जिसका सेना पति एक सेर है, तो सारे कुत्थे भी जो होंगे न वो एक सेर की भाती लड़ेंगे तो आप उनके इस उजस्वी पूर्ण भाशन या उनके इस कथन से आंकलन बिल्कुल भली भाती लगा पा रहे होंगे कि वो एक कैसा कुसल सेनापती होगा ना केवन वो एक कुसल सेनापती के रूप में अपने आपको साबित किया बलकि वो फ्रांस के एक बेहतरिन सासकों में भी गीना जाता है आईए आज के क्लास में हम लोग ऐसे ही पर्तिभा साली एक कुसल, सेना पतीज, योध्धा और कुसल प्रशासक के बारे में जानने की कोशिज करते हैं अस्क्रीन पे जो तस्वीर आपको दिख रही है नेपोलियन बोनापार्ट की है नेपोलियन बोनापार्ट का जन्म 15 अगस 1779 स्वी को कुस्षी का दीप के अजासियो नामक नगर में हुआ था इनके पिता जी का नाम कारलो बोनापार्ट था लेकिन उनके आर्थिक इस्तिती जो थी वो बहुत बेहतरीन नहीं थी परन्तु इसकी मां हमेशा उसे आगे बढ़ने की प्रेणा दी और हमेशा उसे वहां के बहतरीन अस्कूलों में उन्हें नामांकन करवाया उसका वहां पर एड्मिशन करवाया और उसे बहतर सिच्छा देकर एक योग्य वेक्ति एक योग्य इंसान बनाने की हुआ कोशिस की अस्कूल में भी जो उनके अमीर साथ ही हुआ करते थे वो हमेशा उसकी गरीबी का मजाक उड़ाया करते थे परन्तु बच्पन से ही नेपोलियन के भीतर गजब की सहन सकती और गजब का दो धैर था इसी वज़े से अपनी गरीबी का मजाक उरते उए देखने के बावजूद भी नेपोलियन कभी भी अपने साथियों को पलट का जवाब नहीं दिया करता था यही वज़ा थी कि नेपोलियन के एक सिच्षक ने उसके बारे में बच्पन में ही यह घोसना की थी यह बालक ग्रेनाइट का बना हुआ है लेकिन इसके भीतर एक ज्वाला मुखी छिपा हुआ है और जिस दिन वह ज्वाला मुखी पटेगा फ्रांस में भुकंप यानी की भुचाल आ जाएगा महत 16 साल की आयू में वह सेना में सेकंड लेटिनन के पदपर निवत हो गया और नेपोलियन बहुत ही अनुसासन प्रेक वेकती रहा है उसके जीवन में अनुसासन का बहुत ही महत रहा है और मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं कि जब वह सेना में कारि डरेक्टरी का सासन चलते रहती है उस समय वह आलपस परवत को पार करके उसे एक मिशन पर जाना रहता है और उस जमाने में आलपस परवत को कभी किसी ने पार नहीं किया रहता है उसे पार करना विल्कुल असंभव माना जाता है सारे लोग कहा करते थे कि जो भी आलपस परवत को पार करने की कोसिस किया है वह कभी जिन्दा लौट कर नहीं आया है लेकिन नेपोलियन को अपने मिसन के लिए उस आलपस परवत को पार करना आवस्यक था और उसने ठान लिया था कि मैं आलपस्परवत को पार करके दिखाऊंगा क्योंकि बच्पन से ही इसे उन कामों में ज़्यादा मन लगता था जो दूसरों के लिए असंभव हुआ करता था इसने तो ड्रिड़ संकल्प कर लिया परन्तु इसके सैनिकों को कौन समझाए वो तो मानते थे कि मैं जदी जाओंगा तो कभी वापस लौट के ही नहीं आओंगा परन्तु इसने अपने सैनिकों को समझाया कि जब मैं रास्ते में चलूँगा तो मैं सब से आगे चलूँगा और जब आलपस परवत आएगा तो मैं तुम लोगों को बतला दूँगा और उस समय तुम लोग देखके तै करना कि आलपस परवत को पार करना है या नहीं करना है ये समय परिस्तिती को उपर छोड़ दिया जाए अभी से क्यों हिम्मत हारते हो इस बात पर नेपोलियन के जो साथी थे वो एगरी हो जाते हैं कि ठीक है जदी आप आगे चलोगे और उस जगह पर हम लोगों को तै करने का अवसर मिलेगा कि हमें पार करना है या नहीं करना है तब हम लोग आपके साथ आगे बढ़ने के लिए तयार है नेपोलियन अपने स्टैनिकों को लेकर आगे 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 बढ़ता है कुछ करता है और जब मार्ग में आगे जाने के बाद एक परवत दिखाई परती है तो उसके स्टैनिकों ने नेपोलियन से पूछा कि क्या यही आलपस परवत है नेपोलियन जानते हुए भी अपने सैनिकों को जूत बोलता है और कहता यह आलपस परवत थोड़े ही न है जब हम लोग यह तो छोड़ा सा एक महज परवत है जब हम लोग इस परवत को पार कर जाएंगे तो लगवग इससे डेर दो गुना एक विसाल परवत मिलेगा वो आपका आलपस परवत होगा उसके बाद तुम लोग टै कर लेना कि पार करना है या नहीं करना है नेपोलियन की बातों को सुनकर उसके सारे सैनिक जो रहते हैं बहुत ही उत्सा पुरवक उस परवत को पार कर जाते हैं परन्तु जब आलपस उस परवत को पार करने के बाद आगे बढ़ते हैं तो उसे एक विसाल संतल मैदान दिखाई पड़ता है आगे बरते जाते हैं परन्तु उसे कोई अन्य दूसरा परवत नहीं मिलता है तब जाके एक बार पुना उसके सैनिक जो है वो नेपोलियन से पूछते हैं कि आलपस परवत जो है वो यहां से कितनी दूर और रह गया है नेपोलियन अपने सैनिकों को हसते हुए जवाब देता है किस आलपस परवत की तुम बात कर रहे हो किस आलपस परवत से तुम डर रहे हो उसी आलपस परवत को जिसने तुम लोगों ने हसते हसते पार करके आये हो इस बात को सुनके उसके सैनिक जो थे वो दंग रह गए और उनमें उर्जा का एक नया संचार हो जाती है और वे जी जाम से उस मिसन में लग जाते हैं कि नेपोलियन के लिए किस प्रकार से वीरता मायने रखती है किस प्रकार उसमें गजब का वो प्रतिभा थी कि अपने मनासन सैनिकों में वह स्विश ऑस्यार जानपारव और व होस् सकता था नेपोलियन के बारे में 1789 इस्वी में कोर्षी का दीप जो था वो फ्रांस के विरूद वो बिद्रोग कर लेता है की नेपोलियन जो बचपन से ही कोर्षी का दीप की स्वतंतरता का स्वपन देखते रहता है उसे मानों कि अपना स्वपन पूरा करने का अपना ख्वाप पूरा करने का यह golden opportunity मिल जाता है और वह भी उस जंग में सक्क्रिय रूप से भाग ले लिता है और अन्तता वह 1793 इस्वी में अपने परिवार के साथ France आ गया और वह जैकोबीन कलब का सदस से बन जाता है और यहीं से वह फिर फ्रांस में एक आगे की और बढ़ते चला जाता है इसके बाद वह France में कभी पीछे मूर कर नहीं देखता है आई अब हम लोग बात करते हैं कि नेपोलियन बोना पार्ट को प्रांस में अपनी च्हमता का परदर्शित करने का जो पहला अवसर मिलता है वो कहां पर मिलता है तो नेपोलियन बोना पार्ट को अपनी च्हमता का परदर्शन करने का पहली बार अवसर जो है वो तूलों पर मिलता है तूलों एक जगह है येरोप में और उसी जगह पे उसे सबसे पहली बार अपनी छंता को परदर्शित करने का अवसेर मिलता है आखिर यहां पे क्या होती है तो देखिए समझने के कोसिस किजिए 28 अगस 1793 इस्वी को अंग्रेजी जहाजी बेडे ने फ्रांस पर आत्रमन कर देता है आपको यहां पर एक बात और जान लेना होगा कि यह वो दोर था जब फ्रांस और ब्रिटेन में भेंकर दुस्मनी थी आप कह सकते हूँ कि जितना दुस्मनी भारत और पाकिस्तान या भारत और चाइना में नहीं रही है एक जमाने में फ्रांस और ब्रिटेन में इस प्रकार की दुस्मनी हुआ करती थी ति ये वही दौर था जब 28 सगस 1793 को अंग्रेजी जहाची बेड़े ने फ्रांस पर आकर्मन कर दिया और दोनों पर अधिकार कर लिया कि उसी समय ने पॉलियन ने अंग्रेजी सेना पर आकर्मन करके उसे प्रास्त कर दिया मतलब जिस समय फ्रांस संकट में रहता है उसी समय फ्रांस को संकट से मुक्त करने का जो बीड़ा उठाता है वो कौन नेपॉलियन बोना पार्ट उठाता है और इसी कारनामे की वज़ तो इस प्रकार से उसमें पहली बार नेपोलियन में अपने नाम का पर्चम लहराता है और दूसरी बार उसके अपनी छंता का परदर्शन करने का मौका जो है वह 5 अक्टूबर 1795 इस्वी को मिलता है यह वह वक्त है जब फ्रांस में डारेक्टरी की सासन व्यवस्था चलती ह पांच लोगों की डारेक्टरी रहती है और उन लोगों के द्वारत वहां पे सासन चलाया जाता है देखी वहां पे क्या होती है 1795 इस्वी को परजातंत्रवादियों ने राजतंत्रवादियों वा संविधान से असंतूस्ट होकर पेरिस की भीर को संगटित करती है और नेशनल असेंबली के विरुद जो है वो बगावत कर देती है यानि 5 एक्टूबर 1795 इस्वी को जो परजातंत्रवादि जो रहते है उन लोग पेरिस में एकत्रित हो जाती है और नेशनल असेंबली के खिलाफ वे लोग बगावत करने के लिए शुरू कर देते है लेकिन उस वक्त नेशनल असेंबली की सुरच्छा की जो जिम्मेवार रहती है वो नेपोलियम भोनापाट के हाथों में रहती है और आपको पता होगा मैं कई बारा भी बतला चुका हूं कि नेपोलियम हर वो एक काम करने में सक्षन ता जिसे इंपॉसिबल माना जाता है काफी प्राउड रहती है उतने बड़े भीर को तीतर बितर करना उतने पड़े भीर को वहां से हटाना उन विद्रोईयों को सांत करना सरकार के लिए असंबह था उनके लिए एक बहुत बड़ी चुनावती थी परन्तु नेपोलियन जो है इस चुनावती को भी वह स्वीकार करता है और 40 तोपों से भीशन गोलाबारी करके दो घंटे के अंदर महज दो घंटे के भीतरी सारे विद्रोईयों को वहां से मार भगाता लगबद 400 विद्रोई जो रहते हैं वो इस गोलाबारी में मारे जाते हैं हलाकि 200 सैनिक जो है वो नेपोलियन के भी मारे जाते हैं परन्तु नेपोलियन ने विद्रोईयों को दमन करके फ्रांस को जो ग्रह युद्ध की स्थिती के द्वार पे पहुँच चुका था उस समय फ्रांस को उसने ग्रह युद्ध की स्थिती से बचा लेता है और इसी वज़े से एक बार पुना नेपोलियन को एक टाइटल दी जाती है Defender of the Democracy यानि कि पहली बार जब उसने तुनों पर अपना परदर्शन करता है तो उसे टाइटल मिलती है ग्रेडियर जेनरल का और इस बार उसने जब विग्द्रोहियों का दमन किया तो उसे उपादी दी जाती है Defender of the Democracy का अब तो इस प्रकार उसके तो बहुत सारे अभ्यान का किये लुक्त किरूं है ना तो बच्चों मां कुछ गिने चुने शुक्त आँ अच्चा चलो मैं एक और कहानि सुनाता हूं नेपोलियन अपने जीवन में बहुत सारे अभियान किये और उनका मानना था कि जदी मैं एक बार इंग्लिश चैनल को पार कर जाओं तो मैं पूरे बिस्व के मानचित्र से ब्रिडेन का नक्सा ही मिटा दूँगा और उसने भारत पर भी आकरमन करने का प्रयास किया था क्योंकि भारत में मैसूर के जो सा सकते टीपू सुल्तान उसने उनकी मित्रता थी और उनके सहयोग से उनका प्लानिंग था नेपोलियन बोनापाट का कि वह भारत पर भी आकरमन करेगा और उन अंग्रे जो को यहां से म खाके बैठा था चाहे वो मिस्र की बात करें मिस्र अभियान की बात करो या नील नदी का अभियान की मैं बात करूं तो इस तरह से उसने कई अभियान पे विज़त प्राफ्ति किया परें तो अब मैं जो बात करने जा रहा हूं वो मैं रूस के अभियान की बात करने जा रहा नेपोलियन लगवक्स ताड़े 5 लाग सैनिकों की एक विसाल खौज लेकर रूस पर आत्रमन करने के लिए निकल पड़ता है और जब रूस पहुँचता है तो उस समय वहां सरी का मौसम रहता है और कड़ाकी की सर्दी रहती है इस वज़े से उसके बहुत सारे सैनिक मारे जाते हैं और जब उसने युद्ध में भैंकर युद्ध होती है और भैंकर युद्ध के पश्चाच जब वो नेपोलियन की सेना विजय भी प्राप्त कर लेती है परन्तु वहां की राजधानी में चारों तरफ वह देखता है कि आग लगी हुई है खाने पीने का कुछ भी बचा हुआ नहीं है आस्तरे का समस्या है कहां ठैरे गया इतनी विसाल सेना क्या खाएगी इन तमाम संकटों की वज़ा से मतलब वो आकरमन अवस्दी करता है परन्तु वो हासिल कुछ कर नहीं पाता है वो निपोलियन वहां से निकलने की कोशिस करता है परन्तु तब तक एक बार Puna सरदी का मौसम प्रारंब हो जाता है और इसी वज़़ा से उसे एक बार Puna सरदी के अंथ होने तक का उसे इंतजार करना पड़ता है लेकिन जब वो वापिस लोडता है तो महज उसके एक अभियान से उसे कितना जादा नुकसान हाथ लगा था या नुकसान उठाना पड़ा था जब वो अंतता वापिस लोगता है तक तक फ्रांस की जो इस्थिती रहती है वो बदल गई रहती है और फ्रांस में सेना उसकी जो सरकार रहती है वो कमजोर पड़ गई रहती है और अ करने के लिए तपर रहते हैं और अलग-अलग संगटनों के माध्यम से अलग-अलग गुटों के माध्यम से नेपोलियन पर आत्मन करने की तैयारी हो जाती है और ठीक बिल्कुल ऐसा ही 18 जून 1815 इस वी को वाटरलू का युद्ध होता है और इसी वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन को पराजित कर दी जाती है और नेपोलियन भी इस बात को जानता था कि यह मेरा आखरी युद्ध है परंतुवा इस बात को जानने के बाद भी वह तैय किया था कि मैं भले ही इस युद्ध को हार जाऊंगा लेकिन मैं जीते जी कभी भी हार को स्विकार नहीं क करूंगा और अंतता पराजित होने के पश्षाद उसे सेंट हेलेना द्विप में कैद कर ली जाती है जहां पांच मई 1821 इस्वी को उसकी मिर्तियों हो जाती है कहा तो जाता है बच्चों कि नेपोलियन बोनापाट की मिर्तियों जो होती है वो पेट में कैंसर की वज़ा से ह हो जाती है परन्तु एक मतिया भी माना जाता है कि नेपोलियन बोनापाट की मिर्तियों उसके जहर देने की वज़ा से होती है यानि कि नेपोलियन बोनापाट को जहर देकर मार दिया जाता है तो उसे नेपोलियन बोनापाट का एक पार्ड हम लोगों ने जाना लेकिन 1595 में डिरेक्टरी का सासन था और 1799 इस्वी तक आते आते प्रांस में डाइरेक्टरी सासन वेवस्था जोती वह अभी कमजोर हो जाती है और इसी का फाइदा उठा कर नेपोलियन जो है वो फ्रांस का सत्ता की जो बागदोर होती है वो अपने हाथों में ले लेता है और खुद को फ्रांस का पहला समराथ घोसित करता है सपत गरहन समारो में जब नेपोलियन बोनापार्ट को वहाँ का पोप के द्वारा जैसा कि फ्रांस की प्रंपरा रहती है कि वहाँ के सासक को सत्ता का सासक का राजा का जो राज मुकुट होता है वो पोप के हाथों पहनाया जाता है ठीक उसी प्रकार से नेपोलियन को भी वहाँ के पोप के द्वारा जब उसे मुकुट पहनाया जाता है तो नेपोलियन जो है उसे रोक देता है और कहता है कि ये जिस मुकुट राज मुकुट को आप मुझे पहनाने जा रहे हो वह मुझे कोई खैरात में नहीं मिला है बलकि फ्रांस के राजमुकूर को मैंने फर्स से अपने तलवार की नोप पर से उठा कर मैंने अपने स्तिर पे रखा हूँ यानि जो कुछ भी मैंने हासिल किया हूँ आज भले ही मैं फ्रांस का समराट बन रहा हूँ तो जो कुछ भी मैं हासिल किया हूँ वो अपने बलबुते प्राप्ति किया हूँ, अपने काभीलियत के बल पे प्राप्ति किया हूँ, किसी के एहसान के बदौलत नहीं प्राप्ति किया हूँ, तो आप समझ सकते हो कि कैसा उनकी प्रतिभाती, कैसा उनमें अदम में साहस थ जब Napoleon सासर्ट बनता है तो उसने फ्रांस में सुधारात्मक कारियों की जड़ी लगा देती है, लाइन लगा देती है इसी को नेपोलियन संगीता के नाम से भी जाना जाता है सिच्छा की मैं बात करूँ, स्वास्त की बात करूँ या अन्य चीजों की मैं बात करूँ तो उसने अपने सासनकाल में अनेकों अनेक सुधारात्मक कारे किया इसी को नेपोलियन संगीता कहा गया है जिसके बारे में आप class team के history में भी पढ़ोगे तब तक के लिए बच्चों आज का class मैं यहीं पर समाप करता हूँ फिर मिलते हैं अगले class में जदि आपको वाकई में वीडियो पसंद आया हो तब अमारे channel को ज़रूर subscribe करें अपने दोस्तों के साथ share करना ना भूले मिलते हैं अगले part में तब तक के लिए धन्यवाद